स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का M Techno चैनल में। और आज की वीडियो जो रहने वाली फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की रहेगी, CNC से संबंधित है सारे क्वेश्चन। CNC के लिए, CNC operating and Turner fitter machinist के लिए भी इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। डीआरडीओ के एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन आंसरों की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया the tape reader from the hole in the tape and turn into signal. यानी कि फ्रेंड्स हम पूछा गया है कि टेप रीडर टेप में बने सुरागों को पढ़ता है और उसके बाद सिग्नल में बदल देता है। किस सिग्नल में बदलता है? तो टेप रीडर का काम करते हैं फ्रेंड्स एनसी मशीन पे, न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन जो होती है उस पे जो है टेप रीडर कार्य करता है, क्योंकि जो CNC होती है वो करती है मेमोरी पर कार्य, लेकिन टेप रीडर जो NC MACHINE होती है वो टेप रीडर पर काम करती है, जो सिग्नल में बदलती है, इलेक्ट्रिसिटी सिग्नल में उसे बदलती है, आगे सिग्नल पहुंचाती है कि आपको कार्य ये करना। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया NC MACHINE सिस्टम में motion control to of tool तीन प्रकार के होते हैं, यानी कि NC सिस्टम में तीन प्रकार के जो टूल होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो जो आंसर रहेगा वो फर्स्ट आंसर है, यानी कि फर्स्ट जो टूल होता है वो पॉइंट टू पॉइंट का टूल होता है, सेकंड टूल स्टेट का टूल होता है, एंड थर्ड टूल जो होता है वो काउंटरिंग टूल होता है, यानी कि काउंटर बनाने वाला टूल होता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। NC MACHINE सिस्टम में ये प्रोसेस चलती है, तीन प्रकार के टूल होते हैं, तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया CNC को मशीन कहता है, यानी कि it is called CNC, यानी कि CNC की फुल फॉर्म पूछी गई है कि CNC की फुल फॉर्म क्या होती है। तो जो CNC की फुल फॉर्म होती है फ्रेंड्स वो होती है computer numerical control. Computer numerical control के नाम से CNC MACHINE को जाना जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स, जिसमें कि जी कोड और एम कोड का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है ट्रेवलिंग के लिए। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, CNC MACHINE पर कंपोनेंट की मशीनिंग के लिए आवश्यक प्रोग्राम के लिए डाटा एंट्री किस प्रकार से की जाती है? How is the data entry done for the program require for the machining of component on a CNC machine. तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी रहेगा, यानी कि कीबोर्ड टाइपिंग के द्वारा ही हम मशीनिंग के लिए आवश्यक प्रोग्राम को डाटा एंट्री करते हैं CNC MACHINE पर। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा friends, keyboard typing. Next question है फ्रेंड्स, CNC का कंट्रोल यूनिट से इंस्ट्रक्शन प्राप्त होता है। The control unit of CNC receive the instruction from the unit, यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया है कि CNC MACHINE का जो कंट्रोल यूनिट है उसको इंस्ट्रक्शन जो होते हैं, उस CNC MACHINE कंट्रोल यूनिट को जो इंस्ट्रक्शन होते हैं वो किसके थ्रू प्राप्त होते हैं। तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा वो मेमोरी रहेगा, यानी कि CNC कंट्रोल यूनिट को जो इंस्ट्रक्शन प्राप्त होते हैं वो मेमोरी के थ्रू प्राप्त होते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, NC प्रोग्रामिंग तीन प्रकार से और किसके द्वारा की जाती है। जो NC प्रोग्रामिंग है, programming is done three way.
and by whom, यानी कि फ्रेंड्स इसमें पूछा गया कि जो NC मशीन पर जो प्रोग्रामिंग की जाती है वो किन तीन प्रकार से की जाती है। तो उसमें जो करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी रहेगा, यानी एक तो मैनुअल पार्ट प्रोग्रामिंग यानी कि मैनुअल करते हैं, मैनुअल प्रोग्रामिंग करेंगे। दूसरा कंप्यूटर असिस्टेंट पार्ट प्रोग्रामिंग यानी कि कंप्यूटर असिस्टेंट में पार्ट प्रोग्रामिंग करेंगे। फिर जो तीसरा किया जाता है वो मैनुअल डाटा इनपुट यानी कि मैनुअल हम डाटा भर देंगे, जैसे कि हमें एक्स को 20 एम एम जाना है तो एक्स 20 एम एम डालेंगे और जेड में हमें एक एम एम जाना है तो जेड को हम एक एम एम डालेंगे। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, NC मशीनों पर स्क्वायर नंबर को कहते हैं। NC मशीन पर जो स्क्वायर नंबर होते हैं उनको क्या कहते हैं या किससे उनको प्रदर्शित किया जाता है? तो जो स्क्वायर ब्लॉक ब्लॉक नंबर के नाम से उनको जाना जाता है। तो ब्लॉक नंबर जो होते हैं हमेशा एन से प्रदर्शित किए जाते हैं। एन ब्लॉक नंबर, उसके आगे प्रोग्राम होता है एक्स और वाई या जेड, इन तीनों में से कोई सा भी हो सकता है। जैसे कि आपको पता है कि जो CNC मशीन है उसमें एक्स और जेड का ज़्यादातर यूज किया जाता है। जो जो टू डी थ्री डी जो टू डी मशीन होती है, CNC की टू डी मशीन होती है, उसमें ज़्यादातर एक्स और जेड का यूज़ किया जाता है, टू एक्सेस का यूज़ किया जाता है। तो जो नंबर ब्लॉक होते हैं वो एन से प्रदर्शित किए जाते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, प्रिपरेटरी फंक्शन में मूवमेंट की मात्रा कोड के साथ शुरू होती है। The move the amount of code starting with preparatory function, यानी कि प्रिपरेटरी फंक्शन में किस कोड से हम CNC मशीन में प्रीपेटी फंक्शन से किस कोड को दर्शाते हैं? तो जी कोड जो होता है फ्रेंड्स उसको हम प्रीपेटी फंक्शन में दर्शाते हैं, यानी कि G zero zero, G zero one, G zero two, G zero three, इन कोडों को जो है हम प्रीपेटी फंक्शन में दर्शाते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया NC मशीन में फीड रेट को किसके द्वारा दर्शाया जाता है? The feed rate in the machine is dotted by, यानी कि फ्रेंड्स इसमें पूछा गया है कि NC मशीन हो या फिर CNC मशीन हो उसमें फीड रेट को किस वर्ड से दर्शाया जाता है। तो फीड रेट को हमेशा कैपिटल वर्ड कैपिटल एफ से दर्शाया जाता है। कैपिटल एफ लिखेंगे, उसके आगे पॉइंट पॉइंट टू या फिर पॉइंट वन, इस प्रकार से हम फीड रेट को दर्शाते हैं, CNC मशीन में हो या NC मशीन में हो। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पोजीशन ऑफ एक्सेस, यानी कि फ्रेंड्स से पूछा गया कि पोजीशन ऑफ एक्सेस कोड को दर्शाया जाता है, यानी कि हमें जीरो जीरो जिस पोजीशन से हमें चलना है उस जगह को दर्शाने के लिए हम किस चीज़ किस कोड का यूज़ करते हो या किस वर्ड का यूज़ करते हैं। तो उसके लिए हमेशा फ्रेंड्स एक्स वाई जेड का यूज़ किया जाता है, चाहे CNC में हो, चाहे एनसी में हो, चाहे बीएमसी में हो, हमेशा एक्स वाई जेड का यूज़ किया जाता है पोजीशन ऑफ एक्सेस के लिए। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चनों की जो वीडियो रहेगी वो जल्दी अपलोड की जाएगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो की अपडेट में।